इंडिया गठबंधन की वर्चुअल मीटिंग से पहले कांग्रेस पार्टी अपने नेताओं के साथ हर फैसले की बारीकी से परख लेना चाहती है। यही वजह है कि आज दिल्ली में कांग्रेस ने बड़ी बैठक बुलाई है। देश भर में नरेंद्र मोदी, अमित शाह को रोकने के लिए, उनके विजय अभियान को किसी तरीके से फ्लॉप करने के लिए कांग्रेस ने जो इंडिया गठबंधन के साथ बैठक करने का फैसला लिया है, उसके पहले कांग्रेस पार्टी दिल्ली में अपने बड़े नेताओं के साथ आज बैठक करने जा रही है। इंडिया गठबंधन के बैठक से पहले कांग्रेस चाहती है कि पार्टी के अंदर हर मुद्दे पर बातें हो जाए। ऐसे में गठबंधन का चेहरा किसको बनाया जाए वो भी कांग्रेस खुद तय करना चाहती है। जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी देश भर में तकरीबन 300 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ना चाहती है, उसके बाद बाकी के सीटों पर गठबंधन के साथ चुनाव लड़ना चाहती है। इन तमाम मुद्दों पर कांग्रेस पहले पार्टी के अंदर अपनी राय सभी लोगों को लेने से को देना चाहती है और उनका राय लेना चाहती है कि क्या यह फैसला सही होगा या नहीं। जिन राज्यों में चुनाव गठबंधन के साथ लड़ना है वहां पर कांग्रेस की भूमिका कैसी होगी। इन तमाम मुद्दों को लेकर आज कांग्रेस की बड़ी बैठक बुलाई गई है और इस बैठक को लेकर जो जानकारी हमारे पास आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव में अब कुछ महीने बाकी हैं। ऐसे में तमाम राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारी शुरू कर दी है। कांग्रेस भी नेशनल अलायंस कमेटी ने 29 और 30 दिसंबर को मैराथन मंथन किया था। इसमें पार्टी ने 10 राज्यों में अपने प्रदेश अध्यक्ष और विधायक दल के नेताओं के साथ पहले ही 335 सीटों पर खुद के दम पर चुनाव लड़ने का प्रस्ताव लाया था, लेकिन बाद में कांग्रेस का यह मानना है कि हम तकरीबन 300 सीटों पर किसी भी सूरत में चुनाव लड़े। 9 राज्यों के आसपास जो है वहां सहयोगी दलों के साथ चुनाव लड़ने की सहमति बनी थी। ऐसे में अब कांग्रेस आज राज्य के कई बड़े नेताओं के साथ बैठक कर रही है, जिसमें कांग्रेस पार्टी अंतिम रूप इस बैठक में कांग्रेस के अंदर लिए जो है वो देने की तैयारी होगी। जो फैसला पिछली बैठक में लिए गए थे उस फैसले को लेकर भी आज के बैठक में चर्चा करनी है और मुहर लगवानी है। कांग्रेस इस बार के लोकसभा चुनाव में कम से कम 300 से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है और इसके लिए उन्होंने दावेदारी भी ठोक दी है। कांग्रेस का मानना है कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात में वो अकेले सभी सीटों पर चुनाव लड़ सकती है, यहाँ उन्हें गठबंधन की जरूरत नहीं है। हालांकि इनमें से कुछ जगहों पर आरएलडी, समाजवादी पार्टी और आम आदमी पार्टी ने कई सीटों को लगातार अपना दावा ठोका है। ऐसे में उनके साथ किस तरीके से कांग्रेस समझौता करती है वो भी देखना होगा। कांग्रेस कमेटी की बैठक में बिहार, बंगाल, झारखंड, दिल्ली, पंजाब, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल के नेताओं से पहले ही बातचीत हो गई है। इनके साथ सीट शेयरिंग का जो फॉर्मूला है उस पर अंतिम मुहर लगनी बाकी है। इसी के साथ लोकसभा की जो तस्वीरें हैं वो जो निकल के सामने आएगी उस पर भी कांग्रेस के अंदर जो मंथन है वो किया जा रहा है। आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी लगातार अपने सहयोगियों के साथ गठबंधन करने के मुद्दे पर पार्टी के अंदर कई ऐसे बिंदु हैं जिस पर वो चर्चा पहले कर चुके हैं और एक बार फिर से कांग्रेस अपने वरिष्ठ नेताओं के साथ मंथन करके पार्टी के फैसले को अंतिम रूप देने की तैयारी में यह अहम बैठक बुलाई गई है। देखना इस बैठक के नतीजे क्या कुछ होते हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.